नमस्कार बागवान भाइयों। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो एक टूल के ऊपर रहेगा कि हम इस टूल को लगभग थ्री ईयर से इस टूल का यूज़ कर रहे हैं और इसका सबसे जो इसकी खासियत है, जो भी आपने टॉप ग्राफ्ट किए हुए प्लांट है, उसमें जब आप कलमों का रैपर निकालने के लिए यूज़ करोगे तो आपको इससे काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। तो और उससे बड़ी बात जो इस नाइफ जो जो इस टूल का जो प्राइस है वो दस रुपये है, काफ़ी सस्ता टेन रुपीज़ एक बहुत ही आ, बहुत ही कम प्राइस है, क्योंकि बाकी नाइफ़ के प्राइस तो काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। हमने भी काफ़ी सालों से जब से टॉप ग्राफ्टिंग हमारे पास प्लांट में की तो हम काफ़ी सालों से दूसरे नाइफ़ का यूज़ करते थे। बट बार भाई आपने एक चीज़ का हमेशा ही ध्यान देना है, चाहे बागवानी करो चाहे बिजनेस करो, कुछ भी कीजिए, कोई भी इंसान किसी चीज़ में परफेक्ट नहीं हो सकता। आपको हर दिन कुछ ना कुछ सीखते रहना पड़ता है कि हमने किस तरह से किस चीज़ में इम्प्रूव करना है और कैसे हमने हर जो भी आपके लिए बेस्ट से बेस्ट चीज़ है उसमें कैसे आपने आगे जाना है। तो अभी आप देख सकते हो कि जैसे ये जो टूल है इसको देखिए, आजकल जो भी हमने टॉप ग्राफ्ट प्लांट किए उनमें देखिए जिस कलमों में ग्रोथ होती है उसमें रिंग पड़ना स्टार्ट हो जाता है। तो ये देखिए किस तरह से कितनी आसानी से रैपर निकालता है। तो पहले हमारे पास दूसरे टूल होते थे, कई बार क्या होता था कि उन टूलों में कई टूल की वजह से कई बार कलमें टूट जाती थी। तो उसका जो सबसे बड़ा लॉस है वो हमें ईयर का, कि हम एक साल पीछे हो जाते हैं कि हमें दोबारा से ही वहीं पे ही दोबारा कलमों को टॉप ग्राफ्ट करना पड़ता है। तो इसीलिए ये हमें काफ़ी अच्छा लगा ये टूल, और हम थ्री थ्री ईयर्स इसी का इसी से ही यूज़ कर रहे हैं। और कलमों के आसपास जो भी आपको लगता है न्यू शूट निकला है तो उसको भी देखिए कितने सफाई से ये उस शूट को भी साफ़ करता है। तो क्योंकि हमने जितना भी न्यूट्रिशन डाला होता है तो वो कलमों के लिए जो भी कलमों के आसपास न्यू शूट जो भी निकलते हैं उसको आपने रिमूव करना है। बाकी बान भाइयों आपने ध्यान देना है, खासकर इस मंथ मई मंथ जो भी आपने प्लांट को टॉप ग्राफ्ट किया है वहाँ पे देखना अपने हर एक कलमों में कि किसी कलम जिस कलम में जैसे ग्रोथ ज़्यादा हो उसमें क्या होता है कि रिंग पड़ना स्टार्ट हो जाता है और कलमों के आसपास जो भी न्यू शूट निकले हैं उसको आपने रिमूव करना है। तो बाकी अगर आप इस टाइम अगर थोड़ी सी भी जैसे गलती करते हो, अगर आपके किसी प्लांट में किसी कलम में जैसे ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा है और वहाँ पे अगर रिंग पड़ा हुआ है तो वो हवा से और हवा से वो कलम हमारी टूट जाती है, क्योंकि रिंग पड़ने के कारण फिर वो कमज़ोर हो जाती है और टूट जाती है। इसीलिए आपने विशेषकर यही ध्यान देना है कि आजकल आपको जहाँ पे भी लगता है, जिस भी कलम में आपने ऑर्चर्ड में हर वीक जाने की कोशिश करना है कि वीक में एक या दो बार आपने अपने टॉप ग्राफ्टिंग जो भी प्लांट किए हो वहाँ पे जाना है, ताकि जैसे आपको लगता है कि इस कलम में ग्रोथ का ज़्यादा हो रही है और वहाँ पे रिंग पड़ना स्टार्ट हो रहा है। जैसे ये देखिए रिंग पड़ना इस कलम में स्टार्ट हो चुका था। तो हमने क्या किया कि इस नाइफ से इसको जो भी रैपर है उसको निकाल दिया। इससे क्या होगी, अब ये कलम की ग्रोथ चली रहेगी और यहाँ पे इसके टूटने के जो चांसेस है वो लगभग ख़त्म हो चुका है। अगर हम यही रैपर वन वीक या टू वीक बाद निकालते तो इसमें क्या होता है कि अगर बाई चांस अगर इसमें काफ़ी ज़्यादा रिंग पड़ता, उससे क्या होता है कि फिर वो कलम हमारी हवा से टूटने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। तो हमने भी पहले यही गलतियाँ की, कई बार बिज़ी शेड्यूल होता था तो हम उतना कलमों पे हमने रिंग पे ध्यान नहीं दिया काफ़ी साल पहले। तो इसीलिए हमने देखी बार भाई हमने भी ये चीज़ सीखी। पहले जैसे आप जब पूरी साल मेहनत कर रहे हो, जैसे टॉप ग्राफ्टिंग प्लांट किया, अगर आपकी एक भी कलम बाय चांस टूट जाती है तो उसका लॉस आप कलम टूटने से ज़्यादा जो लॉस है वो है साल का, कि आप एक साल पीछे हो जाते हैं उसी ब्रांच में। तो उसी ब्रांच में फिर हमें नेक्स्ट ईयर दोबारा से ही टॉप ग्राफ्ट करना पड़ता है और उसके बाद अगर आप सेकेंड ईयर जब टॉप ग्राफ्ट करते हो तो बाकी कलमों के मुकाबले उस कलम में थोड़ी सी ग्रोथ कम रहती है। अभी देखिए हमारा तो आजकल यही वर्क चला हुआ है। जैसे फ्रूट थिनिंग के साथ साथ जितने भी हमारे कलमों में जहाँ पे भी हम देखते हैं कि जहाँ जिस कलम में भी हमें रिंग दिखाई देता है कि रिंग पड़ना स्टार्ट हुआ तो उस कलम में हम आजकल इस नाइफ से सारा ही उसका रैपर निकाल रहे हैं। तो इस मेन जो टॉपिक था वो सिर्फ़ इस नाइफ के ऊपर और कलम के ऊपर था कि आजकल आपने ध्यान देना है, विशेषकर बांग भाइयों। और इस नाइफ का कमाल देखिए कि कितना सफ़ाई से और कितना ईजी और कंफर्टेबल हमें बहुत ही इजी तरीके से ये सारी कलमों को निकाल रहा है, जिससे ना कि हमारे कलम टूटने का चांसेस भी इससे कम हो रहा है। तो ये हमने तीन साल से इस टूल का वर्क इस टूल का यूज़ किया तो इसके हमें काफ़ी अच्छे बेनिफिट लगे, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट लगा। तो ना ही इसके प्राइस भी काफ़ी कम है, दस रुपये के आसपास है, किसी भी बुक शॉप में मिल जाएगा। और बाकी बान भाई, आजकल आपने यही ध्यान देना, जो भी आपने टॉप ग्राफ्ट कलमे की है, उसमें रैप निकालने का काम आजकल करना।